भूमि रिकॉर्ड को आधार के साथ जोड़ने की जो है घोषणा की है। देखिए, जमीन जायदाद को aadhar card से जोड़ा जाएगा, मतलब जो आपका aadhar card है ना उससे जोड़ दिया जाएगा, आपका जो भी प्रॉपर्टी है उससे उसको जोड़ दिया जाएगा। और किस तरह आपको आधार से जमीन जायदाद को जोड़ना है उसको समझना है। सोलह डिजिट का यूनिक जो है डिजिट क्या है यहाँ पे और इस यूनिक नंबर से क्या फायदा होगा, तो ये चीज सारा जो है क्वेश्चन है, इसको समझना है। चलिए आगे देखते हैं इसको। इसमें सबसे पहले जो समझना है ना कि सरकार ने भूमि रिकॉर्ड को aadhar card से जोड़ने की घोषणा की है। मतलब ये जो आपका aadhar card है इससे अब आपका जो संपत्ति है ना, जमीन है, वो सारा जुट जाएगा। जो aadhar card है उससे सारा ऐड हो जाएगा। भूमि रिकॉर्ड को जो है aadhar card के साथ जोड़ने का कदम उठाया गया है। जमीन के रिकॉर्ड aadhar card से link करने के बाद जो बेनामी संपत्ति जमीन की वो सौदेबाजी में होने वाली धांधली जो है, भ्रष्टाचार, आसानी, बहुत ऐसा संपत्ति जो है जमीन जायदाद है जिसपे किसी का नाम दर्ज नहीं है, बेनामी संपत्ति है, लोग उसका भी सौदा करना शुरू कर देते हैं। तो आप सभी संपत्ति के मालिक होंगे जब आपका जमीन जो है aadhar card से जो link है तो वो डाटा अगर उस पर होगा, अगर नहीं होगा तो नहीं होगा, आप उसके अगर जमीन के मालिक होंगे। तो ये जो धांधली है ना, ये जो भ्रष्टाचार है, इसको रोकने के लिए ये कदम उठाया गया है। केंद्र सरकार से अनुमति मिलने के साथ जो है ना ही प्रदेश में जमीन की जो है खतौनी aadhar card नंबर के उल्लेख के साथ जारी करने की जो है प्रक्रिया आरंभ कर दिया जाएगा। केंद्र सरकार से आदेश लेने के बाद ये प्रक्रिया जो है शुरू कर दिया जाएगा कि जो आपका खतियान है, आप जो आपका उस उसके अंदर जो खिसरा है, उस उसके अंदर जो रकबा है, सारा जो होगा वो आधार से link हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए इसको आगे, आगे समझते हैं और कि देखिए जमीन का जो है ना सोलह डिजिट का यूनिक कोड बनाया जाएगा, मतलब सोलह डिजिट रहेगा, ठीक है। एक कोई नंबर मान लेते हैं टू थ्री फोर सिक्स एट ऐसे करके पूरा सोलह डिजिट का नंबर बनाया जाएगा। और ये जो नंबर है ना, जमीन खरीदारों के साथ होने वाली जो धोखाबाजी होता है कि आपका जमीन, वो जमीन जो है किसी और का है और उसको जाके जो है एक तरह से दिखा दिया, उस पर पैसे ले लिया और उसको या मान लेते हैं उसका रजिस्ट्री नहीं हुआ, जो भी है, या रजिस्ट्री हो भी गया फॉल्स तरीके से, तो इसके लिए ये जमीन जो है खरीदने वाला जो होगा तो सोलह डिजिट का जो अंक कोड है ना उसको जारी करने के बाद उस पे सारा डिटेल मौजूद रहेगा। मतलब यूनिक कोड जो है ना, यूनिक कोड वो तय करेगा कि उसका रिकॉर्ड जो है कंप्यूटराइज करने का काम जो है मतलब किया जा रहा है, ठीक है।
तो उसका जो तो उसका जो है ना मतलब ये जो है कोड तैयार करने के बाद उस जो जितना भी रिकॉर्ड है सबको कंप्यूटर पे डालने का जो है वो काम किया जा रहा है। तो ये डालने के बाद जब वो को, ये कोड हम डालेंगे तो सारा इंफॉर्मेशन जमीन संबंधित, जायदाद संबंधित जो भी है, प्रॉपर्टी संबंधित सारा इंफॉर्मेशन जो है आप देख सकते हैं कि ये किसकी प्रॉपर्टी है। इस योजना में जमीन के पुराने मालिक के साथ नए मालिक का भी नाम दर्ज किया जा रहा है। तो इसमें जो है ना उस जमीन का पहला मालिक कौन था और उसके बाद जो है नया मालिक, अगर वो पुराना मालिक था तो वो जमीन अगर बेच दिया तो जो उसका नया मालिक है उसका भी नाम जो है दर्ज किया जा रहा है। ठीक है, एक बार आप इसको अच्छे तरीके से समझ लें कि क्या प्रोसेस है। मान लेते हैं कि जो कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर होगा, सॉफ्टवेयर में जो है ना यहाँ पे जाए जाने के बाद जो अंक है वो डालने के बाद जैसे ही उसको आगे बढ़ेंगे तो उसके उसके आधार पर पूरा डिटेल डिटेल में अगर मान लेते हैं कि ये जो कोड, ये जमीन का जो पर पूरा डिटेल दिखाएगा तो इसमें जो है कोई जमीन अगर ऐसा होगा उसका पुराना मालिक कौन होगा, ठीक है, उसका अब नया मालिक कौन है, ये भी विवरण पूरा यहाँ पे दिया हुआ रहेगा। तो किसी का भी जमीन का वो डिजिट डालने के बाद सारा इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। आपको लग रहा है कि ये उसी का जमीन है, इसका पुराना मालिक ये था, इसका नया मालिक ये है, तभी जो है वो जमीन उससे मतलब लिया जाएगा। इसमें सबसे बड़ा जो एक तरह से फायदा यही होगा कि जो भ्रष्टाचार होता है एक तरह से जमीन मामले में जो धोखेबाजी होता है, बहुत लोग डरे रहते हैं संपत्ति को खरीदने में, बहुत लोगों को डर लगता है ये सही है कि नहीं है, ठीक है, बहुत सारा समस्या है। तो इसलिए वो सब जो है दिक्कत यहाँ पे दूर हो जाएगा। वो कोड डालने के बाद सारा इंफॉर्मेशन जो है पता चल जाएगा कि ये जमीन पहले किसका था अब किसका है, तो ये सब जो है फायदा होगा। अब आगे देखते हैं इसमें कि देखिए जमीन के खरीद में जो हेरा फेरी, धोखेधड़ी, ये सब जो भी है रोकने के लिहाज से योगी आदित्यनाथ सरकार ने इस योजना का जो है गेम चेंजर जो है माना जा रहा है। मतलब योगी आदित्यनाथ का ये प्लानिंग है, ठीक है। यूनिक कोड सिस्टम लागू हो जाने के बाद कोई भी जमीन जो है मामले में धोखेधड़ी नहीं कर सकेगा। उत्तर प्रदेश सरकार का राजस्व विभाग कृषि, आवासीय, व्यावसायिक जमीन को चिन्हित कर जो है यूनिक नंबर जारी कर रहा है, ठीक है। यूनिक कोड से कोई भी व्यक्ति घर बैठे क्लिक से जमीन का पूरा ब्यौरा जान सकता है। मतलब एक बार घर कहीं पे भी है घर में एक बार क्लिक करने के बाद जो है पूरा डिटेल जान सकते हैं, पूरा इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं और जो भी है उसका पूर्व पहले का मालिक या वर्तमान मालिक वो सारा इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं, ठीक है।
इसके माध्यम से किसी को अगर मान लेते हैं जो एप्लीकेशन है उसके माध्यम से, ठीक है, किसी को जमीन जो है बेचना बेचना जो है वो आसान हो जाएगा, आसान हो जाएगा। खरीदना जो है वो आसान हो जाएगा। बेचने खरीदने में कोई दिक्कत नहीं होगा, मतलब वो सारा आसान हो जाएगा। कोई जमीन अगर बेचता है तो उसके लिए बेचना आसान है और किसी को खरीदना आसान है। वो कोड के माध्यम से जो है ना, अगर मान लेते हैं कोई संख्या है टू फोर थ्री फाइव जो समथिंग समथिंग, तो ये डालने के बाद अगर ये जो कोड है ये किसी से खरीदने के बाद जो है, मतलब ये इसका मालिक कोई और है, जो रैयती है, खतियानी माल, मालिक जो है कोई और है, लेकिन ये कोड के माध्यम से ये पता चल जाएगा कि इसका पहले का मालिक कौन था और अभी वर्तमान में जो है वो मालिक कौन है। तो ये कोड का ये जो है फायदा होगा, जिसको यूनिक नंबर बोलते हैं। सबका ये अलग-अलग होगा, ठीक है, जितने भी लोग होंगे सबका ये जो है ये एक तरह से अलग-अलग होगा। तो मतलब जितने भी मतलब खतियान में जिनका भी आपस में जमाबंदी बना हुआ है, ठीक है, जिनका भी जमाबंदी बना हुआ है उसी आधार पे ये कोड तैयार किया जाएगा। जिन मान लेते हैं आपका एक रसीद कट है, आपका एक रसीद कट रहा है, रसीद पे सारा जो है आपका जमाबंदी और उसका रकबा जो है लिखा हुआ है, तो आपके लिए एक कोड तैयार कर दिया जाएगा, ठीक है, कि आपका ये कोड पे ये सारा इंफॉर्मेशन है। अब वो जो कोड है उसी पे आपका सारा पूरा जो है रसीद का इंफॉर्मेशन रहेगा। ये को, कोड डालने के बाद जैसे आप कंप्यूटर में जाएंगे और ये कोड डालेंगे तो आपका जो रसीद पे जितना भी जमीन है उसका जो रकबा है सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखा देगा। तो इसको देखने के बाद, इसको देखने के बाद ही कोई दूसरा व्यक्ति जो है वो जमीन को खरीदेगा, ठीक है। तो ये सबसे बेहतर होगा। अगर खरीद बिक्री में जो धोखाधड़ी होता था उसको रोकथाम के लिए, तो उसके रोकथाम के लिए ये सबसे जो है कारगर चीज होगा। अगर आपके मन में कोई जमीन संबंधित सवाल है ना, तो आप कमेंट बॉक्स में जाके लिख सकते हैं। आपको अगर कोई समस्या है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम वीडियो के माध्यम से जो है जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।